दोस्तों, हिंदू धर्म में अमावस्या की तिथि का विशेष महत्व होता है। खासकर अगर अमावस्या सोमवार के दिन हो तो उसे पितरों को प्रसन्न करने वाले उपायों के लिए विशेष माना जाता है। सोमवार को आने के कारण उसे सोमवती अमावस्या कहते हैं। इस साल सितंबर में भाद्रपद में सोमवती अमावस्या है और इस अमावस्या पर कई खास संयोग बन रहे हैं। दोस्तों, जब किसी माह की अमावस्या सोमवार के दिन पड़ती है तो उसे हम सोमवती अमावस्या ही कहते हैं। इस बार भाद्रपद माह की अमावस्या सोमवती अमावस्या है जो 2 सितंबर को है। सोमवती अमावस्या के दिन गंगा जैसी पवित्र नदियों में स्नान करने के बाद दान करने का विधान है। सोमवती अमावस्या का दिन सौभाग्य से जुड़ा होता है। उस दिन विवाहित महिलाएं व्रत रखकर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करती हैं। शिव और शक्ति के आशीर्वाद से उनका वैवाहिक जीवन खुशहाल होता है और पति की आयु भी बढ़ती है। इसी तरह की महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल Smridhi को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियोस की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। 2 सितंबर 2024 सोमवती अमावस्या तिथि के दिन शिव पुराण के अनुसार बस कर लेना ये काम, जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति, खुशियों से भर जाएगा आपका घर। भगवान भोलेनाथ माता पार्वती जी के आशीर्वाद से फिर आने वाले समय में दुनिया की कोई भी ताकत आपको करोड़पति बनने से नहीं रोक पाएगी। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में एक वर्ष में 12 अमावस्या तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे ज़्यादा विशेष और खास महत्व सोमवती अमावस्या तिथि का होता है। वेद पुराणों में, शास्त्रों में साफ-साफ लिखा हुआ है, सोमवती अमावस्या तिथि के दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी खुद धरती पर वास करने आते हैं और बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2024 में पड़ने वाली सोमवती अमावस्या तिथि 2 सितंबर को सुबह पाँच बजकर इक्कीस मिनट पर शुरू होकर अगले दिन सितंबर को सुबह सात बजकर चौबीस मिनट तक है। इसीलिए इस साल सोमवती अमावस्या तिथि 2 सितंबर को मनाई जाएगी। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 2 सितंबर को पड़ने वाली सोमवती अमावस्या तिथि के दिन 28 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें शिव योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, ग्रह योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है और ऐसी अमावस्या तिथि का समय पूरे 48 वर्षों के बाद आया है। यानी कि दोस्तों, इस दिन अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में सोकर उठते हैं, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान करते हैं, पूरे दिन का व्रत रखते हैं, तो साक्षात आपको देवों के देव महादेव और माता पार्वती जी का आशीर्वाद और वरदान एक साथ प्राप्त होगा। हमारे वेद पुराणों में लिखा हुआ है कि जो भी व्यक्ति सोमवती अमावस्या तिथि का व्रत रखता है उसको उसके पिछले जन्मों के पापों से मुक्ति मिल जाती है, उसके लिए स्वर्ग के द्वार खुल जाते हैं, उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है। लेकिन दोस्तों, अगर किसी कारणवश आप इस सोमवती अमावस्या तिथि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में सोकर नहीं उठ सकते, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान नहीं कर सकते हैं, तो पूरे दिन का व्रत नहीं रख सकते हैं, लेकिन अगर आप इस अमावस्या तिथि के दिन सिर्फ शिव पुराण के अनुसार वो चार काम सही मुहूर्त पर कर लेते हैं, जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो ना केवल इतना ही करने भर से आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपकी कोई भी मनोकामना हो, मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि भी होगी, करियर कारोबार में आपको सफलता देखने को मिलेगी, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे और आने वाले समय में आपको कामयाब होने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक पाएगी। क्योंकि दोस्तों, जब से ये दुनिया बनी है तब से भगवान भोलेनाथ की पूजा होती हुई चली आ रही है और जब तक ये दुनिया रहेगी तब तक भगवान भोलेनाथ की महिमा गाई जाती रहेगी। दोस्तों, हमारे वेद पुराणों में साफ-साफ लिखा हुआ है कि भगवान भोलेनाथ बहुत ही ज़्यादा भोले हैं, जिनके कोई भी व्यक्ति थोड़ी सी भी विधि विधान से पूजा पाठ कर लेता है, भगवान भोलेनाथ उस व्यक्ति को अपना आशीर्वाद दे देते हैं। और दोस्तों, सोमवती अमावस्या तिथि के दिन भगवान भोलेनाथ खुद धरती पर वास करने आते हैं। इस दिन अगर आप शिव पुराण के अनुसार वो काम कर लेते हैं जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो अवश्य ही आपको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद और वरदान एक साथ प्राप्त हो जाएगा और एक ही दिन के उपाय से आपकी जो भी मनोकामना होगी वो पूरी हो जाएगी। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे, भगवान भोलेनाथ की कृपा से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो दोस्तों पूरी श्रद्धा से और विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव ज़रूर लिख दीजिएगा और अपनी राशि भी कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, ताकि आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो इस सोमवती अमावस्या तिथि के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वो आकर हम आपके कमेंट में रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, पहले आपके घर में धन आ रहा था, अब आपके घर में धन आना बंद हो गया है। आपके घर में लगातार धन संबंधित परेशानी बनी हुई है, आपके घर की बरकत उन्नति पूरी तरह से रुक चुकी है। तो समझ जाइए दोस्तों, आपके घर पर कोई ऐसा दोष है जिसकी वजह से आपके घर में धन संबंधित परेशानियों का आप लोग सामना कर रहे हैं। तो सिर्फ आप ये कीजिएगा कि इस सोमवती अमावस्या तिथि के दिन सुबह के वक्त आपको अच्छे तरीके से नहा लेना है, किसी भी पूजा घर से आपको छोटा सा डमरू खरीद कर लाना है। इस डमरू को आपको अपने घर के पूजा घर में स्थापित कर देना है और प्रत्येक सोमवार को आपको अपने इस डमरू को थोड़ी सी धूप दिखानी है। इतना उपाय अगर आपने सोमवती अमावस्या तिथि के दिन कर लिया तो दोस्तों भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके घर पर धन आना शुरू हो जाएगा। आपके घर में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। क्योंकि दोस्तों जो डमरू होता है ये भगवान भोलेनाथ का बहुत ही प्रिय यंत्र होता है। शिव पुराण में लिखा हुआ है कि सोमवती अमावस्या तिथि के दिन कोई भी व्यक्ति अगर अपने घर पर डमरू को स्थापित कर लेता है और प्रत्येक सोमवार को डमरू को धूप दिखाता है तो उस व्यक्ति के घर पर सदैव देवों के देव महादेव जी का आशीर्वाद बना रहता है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। दोस्तों अगर आप लंबे समय से बीमार चल रहे हैं और आपकी बीमारी ठीक ही नहीं हो रही है, आप अपना इलाज करा करा कर थक चुके हैं लेकिन आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो बस एक काम कीजिएगा, इस सोमवती अमावस्या तिथि की सुबह आपको अच्छे तरीके से नहा लेना है। आपको एक लोटा कच्चा दूध लेना है और आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। मंदिर जाने के बाद सबसे पहले एक लोटा कच्चा दूध आपको शिवलिंग पर अर्पित करना है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि शिवलिंग पर दूध अर्पित करते वक्त आपका मुख उत्तर की तरफ होना चाहिए, क्योंकि शिवलिंग के उत्तर की तरफ माता पार्वती जी और भगवान भोलेनाथ जी का वास होता है। जब आप पूरा एक लोटा अर्पित कर लें, उसके बाद आपको 108 बार ओम नमः शिवाय हर हर महादेव का जाप करना है, क्योंकि 108 की संख्या भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय है। जब भी भगवान भोलेनाथ की पूजा में 108 की संख्या का प्रयोग किया जाए, वो पूजा तुरंत ही सिद्ध हो जाती है और उसके बाद आपको अपनी बीमारी से मुक्ति की प्रार्थना भगवान भोलेनाथ से करनी है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस सोमवती अमावस्या तिथि के दिन कर लिया, यकीन मानिए दोस्तों, जिस बीमारी से आप बहुत परेशान हैं उस बीमारी से आपको ज़रूर मुक्ति मिल जाएगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा से आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे, क्योंकि ये बात हर व्यक्ति जानता है कि अगर भगवान भोलेनाथ किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दें तो उस व्यक्ति का खुद काल भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। दोस्तों अगर आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा रहता है, आप छोटे-छोटे काम करते हैं उसमें बड़ी दिक्कतें आती हैं, तो बस एक काम कीजिएगा कि इस सोमवती अमावस्या तिथि के दिन सुबह के वक्त अच्छे तरीके से आपको नहा लेना है, एक लोटा जल लेना है और एक लाल कपड़े में आपको एक मुट्ठी लौंग डाल देने हैं। इस लौंग की पोटली आपको बना लेनी है। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको एक लोटा जल शिवलिंग पर अर्पित करना है और ये जो लौंग की पोटली आप लाए हैं इसको आपको अपने सिर से छुआ लेना है और मंदिर के बाहर बैठे भिक्षु को दान कर देना है। आपके ऊपर कोई भी दोष होगा, कोई भी परेशानी होगी, वो ये लौंग अपने साथ ले जाएगी और आपको अपने दुर्भाग्य से, दोषों से मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके नवग्रह आपका साथ दे, तो बस एक काम कीजिएगा कि सोमवती अमावस्या तिथि के दिन अपने घर पर 8 रोटी बनवा लीजिएगा और किसी भी गाय को अपने हाथों से इस 8 रोटी को खिला दीजिएगा। शास्त्रों में, वेद पुराणों में साफ-साफ लिखा हुआ है कि सोमवती अमावस्या तिथि के दिन अगर गाय को कोई भी व्यक्ति अपने हाथों से 8 रोटी खिला देता है तो उस व्यक्ति पर देवों के देव महादेव जी का आशीर्वाद बन जाता है। उस व्यक्ति का भाग्य प्रबल हो जाता है। उस व्यक्ति के नवग्रह उसका साथ देना शुरू कर देते हैं। वो व्यक्ति जिस कार्य को भी शुरू करता है उस कार्य में उसकी सफलता प्राप्त होती है।
इसी के साथ बात करते हैं भाद्रपद अमावस्या के महत्व के बारे में। शास्त्रों में अमावस्या तिथि के महत्व को विस्तार से बताया गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति अवश्य तिथि के दिन पूजा पाठ व स्नान दान का पालन करता है, उन्हें सुख समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही इस विशेष दिन पर व्रत का पालन करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है और पितरों को तर्पण प्रदान करने से उनका आशीर्वाद मिलता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस विशेष दिन पर जरूरतमंद लोगों को भोजन, वस्त्र या धन का दान करने से जीवन में आ रही सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिलता है। साथ ही कई प्रकार के ग्रह दोष भी दूर हो जाते हैं। हिंदू धर्म में अमावस्या की बहुत महत्वता है और इस दिन स्नान करने से काफी लाभ होता है। जितनी भी अमावस्याएं हैं उनमें से सोमवती अमावस्या को सबसे खास माना जाता है। हर माह एक अमावस्या होती है, लेकिन अगर कभी अमावस्या सोमवार के दिन पड़ जाए तो उसे सोमवती अमावस्या कहते हैं। ये एक शुभ बेला मानी जाती है। इस दिन व्रत रखने से लाभ होता है। साथ ही स्नान करने और दान पुण्य करने के लिए भी ये दिन काफी शुभ माना जाता है। इस दिन एक खास उपाय करने से भी आपको लाभ मिलता है। सोमवती अमावस्या के उपाय। सोमवती अमावस्या पितरों और शिव पूजा के लिए समर्पित तिथि है। इस सोमवती अमावस्या के दिन सूर्योदय से पहले पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। स्नान के बाद फिर कच्चे दूध में दही, शहद मिलाकर भगवान शिव जी का अभिषेक करें। चार मुख वाले दिए को घी से जलाकर शिव चालीसा का पाठ करें। इस दिन व्रत करने वाली महिलाओं के सुहाग पर संकट नहीं आता और वंश वृद्धि होती है। इसके साथ कार्यों में आ रही बाधाएं समाप्त होती हैं, बिगड़े हुए काम पूरे होते हैं। सोमवती अमावस्या पर पवित्र नदी में स्नान के बाद सूर्यदेव को जल चढ़ाना बहुत शुभ माना जाता है। इस दिन मछलियों को आटे की गोलियां बनाकर खिलाना, चींटियों को आटा डालना, पीपल, बरगद, केला, तुलसी जैसे पौधे लगाना भी बहुत शुभ फल प्रदान करने वाले उपाय हैं। सोमवती अमावस्या को पितरों का श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान करने से जीवन के सभी दुख और कष्ट दूर हो जाते हैं। काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के लिए करें ये उपाय। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भाद्रपद माह की अमावस्या के दिन किसी पवित्र नदी में स्नान करें और भगवान शिव की पूजा अर्चना करें। भगवान शिव की पूजा अर्चना के बाद चांदी या तांबे से बने हुए नाग और नागिन के जोड़े को किसी बहती नदी में प्रवाहित करें और काल सर्प दोष से मुक्ति के लिए प्रार्थना करें। मान्यता है कि ऐसा करने से कुंडली में स्थित काल सर्प दोष से छुटकारा मिल जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के लिए अमावस्या के दिन किसी पवित्र नदी में स्नान करें और भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक करें। इसके बाद शिव चालीसा का पाठ करें। कुंडली में काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के लिए भाद्रपद माह की अमावस्या के दिन राहु और केतु के बीज मंत्र का जाप करना चाहिए। मान्यता है कि राहु केतु के बीज मंत्र का जाप करने से काल सर्प दोष का प्रभाव कम हो जाता है। सोमवती अमावस्या के दिन पितृ होते हैं धरती पर।
ज्योतिषाचार्य बताते हैं कि अमावस्या के दिन पितृ तर्पण अवश्य करना चाहिए। अगर उसमें से भी सोमवती अमावस्या का दिन हो तो नाराज पितरों को कुछ उपाय कर प्रसन्न कर सकते हैं। इस दिन पितृ धरती पर रहते हैं। पितृ अगर प्रसन्न हो जाते हैं तो घर में हमेशा खुशहाली आती है, कभी भी पारिवारिक कलह नहीं होते। इसके साथ ही वंश पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। वहीं अगर पितृ नाराज हों तो हमेशा घर में स्वास्थ्य की समस्या, पारिवारिक कलह, आर्थिक समस्या जैसी स्थिति बनी रहती है। वहीं पितरों को खुश करने के उपायों के बारे में भी बात कर लेते हैं। नंबर एक, सोमवती अमावस्या के दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में स्नान कर लें, सूर्यदेव की पूजा करें, फिर अपने पितरों का स्मरण करें। उनको आवाहन करने के बाद जल, काले तिल, सफ़ेद फूल से उनके लिए तर्पण करें। ये जल पाकर वे तृप्त होंगे, जिससे उनकी नाराजगी दूर होगी और वे आपको आशीर्वाद देंगे। नंबर दो, सोमवती अमावस्या पर आप अपने पितरों का श्राद्ध कर सकते हैं। पितृदोष की शांति के लिए त्रिपिंडी श्राद्ध करते हैं, इससे पितृ खुश होकर आशीर्वाद देते हैं। नंबर तीन, सोमवती अमावस्या के अवसर पर पितरों को खुश करने के लिए आप शाम के समय में अंधेरा होने पर दक्षिण दिशा में एक दीपक जला सकते हैं। वो दीपक सरसों के तेल का हो सकता है। सो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।